दोस्तों, अपने पास ये universal control system for DC motor मतलब स्प्लिट एसी में जो DC motor अगर लगी हुई है, उसके लिए अगर ये universal PCB अगर आपको लगाना है तो उसका क्या तरीका है, उसको किस तरीके से लगाना है, उसकी सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि मेरे पास इसका जो ये सैमसंग का एसी था, उसका ये DC motor है, बरोबर। DC motor को पहचानने का सिंपल तरीका है, एक कनेक्टर में अगर पाँच वायरे है तो DC motor होता है, एक कनेक्टर में अगर छः वायर है, एक ही कनेक्टर में बोल रहा हूँ, छः वायर है तो आईपीएम वाला मोटर होता है, वो अक्सर डाइकिन में और मित्सुबिशी में पाया जाता है। और एक कनेक्टर में तीन वायर है और दूसरे एक छोटे कनेक्टर में अगर तीन वायर है तो वो एसी motor होता है, मतलब उसको फीडबैक वाली एसी motor बोलते हैं या पीजी motor बोलते हैं उसको। तो ये अपने एक ही कनेक्टर में पाँच वायर है तो ये DC motor है। तो DC motor के लिए अलग सा universal PCB आता है, फीडबैक वाली मोटर के लिए अलग universal PCB आता है और नॉर्मल एसी motor होती है उसके लिए अलग universal PCB आता है। तो ये जो PCB है वो DC motor का universal PCB है। इसको पहचानने का सिंपल तरीका है, एक तो उसके बॉक्स के ऊपर लिखा रहेगा ये DC motor का यूनिवर्सल है, नहीं तो इधर देख सकते हो आप, ये जो कनेक्टर है, ये कनेक्टर देख सकते हो, ये पाँच वायर के हिसाब से कनेक्टर दिया हुआ है, मतलब इधर एक दो तीन चार और इधर एक पाँच, ऐसे पाँच वायर है। इधर देखोगे तो इधर छः वायर दिख रहे होंगे, इधर पाँच वायर है, तीनों भी जो पोर्ट है एक दो और तीन, ये तीनों के तीनों पोर्ट मोटर के लिए बने हुए हैं। जो मोटर के वायरिंग का किस तरीके से मोटर के वायरें लगी हुई है उसके ऊपर डिपेंड करता है उसको कौन से पोर्ट में जाना है, राइट। अगर इसके ऊपर लिखा भी होगा, इधर अगर अच्छे से पढ़ोगे, शायद ये आपको क्लैरिटी की वजह से दिखता है नहीं दिखता है पता नहीं, इसको थोड़ा घुमा लेता हूँ ताकि आप पढ़ पाओगे। इधर देखो, ये पहला जो है इधर वीडीसी लिखा है, मतलब वोल्टेज डीसी वोल्टेज के लिए। ये दूसरा, ये जो वाला है ये ग्राउंड के लिए, ये जो है वीसीसी मतलब पंद्रह वोल्टेज डीसी सप्लाई के लिए, ये वीएसपी मतलब वेरिएबल स्पीड के लिए, और एफजी मतलब फीडबैक के लिए। अगर इस तरीके से वायरें लगी हुई है, अगर मोटर का आपको DC motor के जिधर इतना ज़्यादा जानकारी नहीं होगा तो अपने चैनल के ऊपर एक DC motor का वीडियो भी डाल दिया है, वो भी आप एक बार देख लोगे तो आपको ज़्यादा बेटर आइडिया हो जाएगा। जैसे कि मोटर का कनेक्टर है, राइट। इस कनेक्टर, ये अगर इतना बड़ा कनेक्टर है या ऐसा भी एक छोटा कनेक्टर आता है DC motor के लिए, दोनों अलग अलग टाइप के कनेक्टर है। तो इसमें जो अगर देखोगे तो ये रेड वायर जो है, रेड वायर है वीडीसी मतलब डीसी वोल्टेज के लिए, ये ग्राउंड मतलब माइनस के लिए, ये पंद्रह वोल्टेज व्हाइट वायर जो है पंद्रह voltage DC supply, yellow wire variable speed के लिए और ब्लू वायर फीडबैक के लिए। तो इसके अंदर आप इस कनेक्टर को डायरेक्टली डाल सकते हो, बराबर, इधर बैठ जाएगा। अगर आपका ये अगर येलो वायर लास्ट में, मतलब कोई कोई ब्रांड में येलो वायर लास्ट में होता है और ब्लू वायर पहले होता है, तो कुछ नहीं, इस कनेक्टर से काट के आप चेंज कर सकते हो इसको और इसमें अंदर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपके पास अगर ऐसा छोटा कनेक्टर है, अभी इधर देख सकते हो, ये दूसरा मोटर है मेरे पास, ये अगर इसका छोटा कनेक्टर, छोटा कनेक्टर कहाँ पे बैठेगा, एक तो इधर बैठेगा ना तो इधर बैठेगा, राइट। तो इसमें कैसे लगा हुआ है, पहले लगा हुआ है अपना रेड वायर है अपना वीडीसी का, मतलब ब्लैक है ग्राउंड का, व्हाइट है पंद्रह वोल्टेज डीसी मतलब वीसीसी का, और ये ब्लू वायर है अपना फीडबैक का, और येलो वायर है अपना वेरिएबल स्पीड का। तो इधर देखो, इधर अगर देखोगे सबसे लास्ट वाले में अगर देखोगे तो लास्ट वायर जो है इधर शायद आपको दिख पा रहा ही नहीं। इधर देखो, इधर क्या लिखा हुआ है, ये वीएसबी लिखा हुआ है और इसके बाद में फीडबैक लिखा हुआ है। वीएसबी मतलब येलो वायर। तो आप डायरेक्टली मोटर का कनेक्टर इसमें डाल सकते हो ऐसा। कभी भी गलती से इधर देखो, मोटर का कनेक्टर कैसा डाल रहा हूँ, इधर इस साइड में देखो, इस दोनों के बीच में गैप है, तो इधर भी कनेक्टर में ये दोनों के बीच में गैप है। जो वीडीसी होता है मतलब 300 वोल्टेज डीसी, तो उसमें रेड वायर ही आनी चाहिए, राइट। ये डाल दिया इधर, रेड वायर किस साइड में आ गई, इस साइड में आ गई। रेड वायर कभी भी इस साइड में आना चाहिए जिधर ये वीडीसी लिखा हुआ है। और रेड वायर गलती से इस साइड में चली गई और येलो या ब्लू वायर अगर इस साइड में आ गई तो अपनी मोटर खराब हो जाएगी या पीसीबी उड़ जाएगा। ये सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाली बात है इसके अंदर। तो मोटर बैठ गई। अभी कंपनी से जो आता है पीसीबी के साथ एक अपना डिस्प्ले आता है, दो सेंसर आते हैं अपने पास, एक सेंसर है और एक सेंसर है, दो सेंसर आते हैं और एक ट्रांसफार्मर आता है। तो ट्रांसफार्मर को अगर देखोगे तो ट्रांसफार्मर को इधर लगाना है अपने को, गलती से मोटर की जगह पे ट्रांसफार्मर मत लगाओ कभी भी। इधर ट्रांसफार्मर लगा दिया, ट्रांसफार्मर के दो कनेक्टर है। उसके बाद है ये डिस्प्ले, डिस्प्ले का कनेक्टर लगाने के लिए ये जगह यहाँ पे जगह दी हुई है, डिस्प्ले का कनेक्टर लगा दिया। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ सेंसर। एक रेड कनेक्टर का सेंसर है, रेड के अंदर डालो। व्हाइट कनेक्टर का सेंसर है, व्हाइट के अंदर डाल दो। इधर व्हाइट कनेक्टर दिया हुआ है। जो व्हाइट वाला है अपना वो रूम टेम्परेचर सेंसर है, रेड वाला जो है अपना कॉइल टेम्परेचर सेंसर है, मतलब कॉइल में जो इवेपोरेटर कॉइल में जो बैठता है, ये डिस्प्ले है, बराबर। तो इस तरीके से कनेक्ट करने का। स्विंग के लिए इधर जगह दी हुई है, स्विंग का थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ता है, स्विंग को चार बार घुमा के कनेक्टर को डालना पड़ता है। जैसे कि कोई स्विंग मोटर मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। अब इधर देख सकते हो मैंने एक स्विंग मोटर ले लिया है। स्विंग मोटर का एक ऐसा बड़ा कनेक्टर होता है या एक छोटा कनेक्टर होता है। अगर बड़ा कनेक्टर है, अगर इधर इसमें देखो इस कनेक्टर में वायरें होती है पाँच, लेकिन इधर जो दोनों भी पोर्ट सेम टू सेम है, दोनों भी स्विंग के लिए दिए हुए हैं। तो क्या करने का, इसको कनेक्टर को इस तरीके से पकड़ेंगे, पहले इस वाले पांच वायर के अंदर डाल देंगे। इधर से एक वायर छुटा हुआ है, देखो इधर से अगर आपको अच्छे से दिख रहा हो तो इधर से एक एक्स्ट्रा बचा हुआ है। तो अगर आपको इस पोजीशन में देखेंगे, मतलब इस, इसको चालू करेंगे, पीसीबी को चालू करके देखेंगे कि स्विंग सही से घूम रहा है, नहीं घूम रहा है तो इसको क्या करेंगे, दोबारा बाहर निकालेंगे और उल्टा करके डालेंगे, राइट। फिर इस कंडीशन में ऑब्जर्व करेंगे सही से घूम रहा है, अगर घूम रहा है यदि तो ठीक है, नहीं घूम रहा है तो इसको निकाल के फिर इस साइड, अभी इस साइड का एक छोड़ दिया था, अभी इस साइड का एक छोड़ देंगे और इसमें डाल देंगे, राइट। अभी देख सकते हो इस साइड से अपन ने एक छोड़ दिया है इधर, बराबर एक टर्मिनल छोड़ दिया है और उस साइड वाले पाँच में डाल दिया। अभी घूम गया सही से तो ठीक है, नहीं घूम गया तो फिर उसको ऐसा करेंगे तो फिर और ऐसा डाल देंगे, इस साइड से एक छोड़ देंगे, इस साइड वाले, मतलब उल्टा करके चार बार कनेक्टर को अल्टी पल्टी करना है। चारों में से कोई तो एक जगह पे ये स्विंग का कनेक्टर मैच हो जाता है। और ये इसके लिए अपना एक रिमोट दिया हुआ है, रिमोट के अंदर मैंने बैटरी डाल दी है। इसको अगर नीचे खींचोगे तो इधर पीछे बैटरी डालने के लिए पोर्ट दिया हुआ है, नॉर्मल ट्रिपल ए बैटरी डालने का है। तो अभी अपन इसमें सप्लाई देने का, सप्लाई देने का सबसे इंपॉर्टेंट काम है, इसमें देख सकते हो। इधर मैं आपको दोबारा अच्छे से दिखा देता हूँ। ये जो तो पॉइंट दिए हुए ये दोनों भी अपने काम के नहीं है, बराबर। ये तीन पोर्ट दिए हुए न्यूट्रल के लिए, ये एक दो तीन, तीनों में से कहीं भी न्यूट्रल अपन डाल सकते हो, डाल दिया। इधर अगर देखोगे रिले के बाजू में दिया हुआ है, इधर दिया हुआ है सी ओ एम पी लिखा हुआ है, compressor C O M P.
लिखा हुआ है सी ओ एम पी ये मतलब सी पी का टर्मिनल है और इधर ये लाइन लिखा हुआ है एल एल मतलब इधर लाइन इनपुट सप्लाई की लाइन देने की। तो इधर लाइन दे देंगे अपन। इधर न्यूट्रल दे दिया, इधर लाइन दे दिया, अभी अपन इसको सप्लाई देंगे। सप्लाई दे दिया। डिस्प्ले देख सकते हो डिस्प्ले पे अभी ये 22 टेम्परेचर दिखा रहा है, आपने शो किया हुआ, आपने सेट किया हुआ टेम्परेचर और उसके बाद थोड़ी देर बाद डिस्प्ले चलना बंद हो जाएगा और आपने क्या बोलते हैं, जो टेम्परेचर रूम का है वो टेम्परेचर दिखाएगा। अभी 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर शो कर रहा है। 30 डिग्री सेल्सियस किस चीज़ का है, वो अपने रूम का टेम्परेचर है, राइट। तो इस तरीके से ये काम करता है। इधर आप देख सकते हो कि मोटर अभी अच्छे से अपनी घूम रही है, राइट। तो इस तरीके से ये काम करता है अपना। ये डिस्प्ले देख सकते हो, डिस्प्ले पे अभी अपने को 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो शो कर रहा है वो अभी रूम का टेम्परेचर शो कर रहा है। जब आप रिमोट से इसका सेटिंग चेंज करोगे तो अपना रूम का टेम्परेचर सॉरी जो आपने सेट किया हुआ टेम्परेचर शो कर दिया है। ये कनेक्टर थोड़ा हिल रहा है इसलिए मैंने इसको पकड़ लिया है। तो इस तरीके से आप DC motor का PCB सेट कर सकते हो अगर आपको universal PCB डालना है, अगर अपना ओरिजिनल PCB खराब हो गया तो। अगर इसमें कुछ डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करो। अगर आपको इस तरीके का PCB भी चाहिए होगा तो भी आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको अवेलेबल करा के दे दूंगा DC motor का universal PCB.